कि नमाश्कार कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो अपने खुद के पतन का कारण बनते हैं बिल्कुल और वो कैसे बनते हैं आप यह देखिए स्वाय भगवान से कृष्ण ने कहा है कि एसे लोग अपनी बर्बादी का कारण खुद होते हैं कोई दूसरे नहीं होते हैं कोई दूसरे उनको बर्बाद नहीं करता है वो अपने आपको ही खुद बर्बाद कर लेते हैं और कैसे एसे पगवान से कृष्ट कहते हैं कि जो व्यक्ति बिना मेहनत के उमीद रखता हो वो इंसान जीवन में हमेशा अपने पतन का कारण बनेगा पगवान से कृष्ट कहते हैं कि आप इस दुनिया में आये हो तो बिना मेहनत के कुछ भी पाना आप क्यों सोचते हो वो कहते हैं कि आपका इस दुनिया में आना और आपका कर्म करना आपका कर्म पर्दान है बिना कर्म किये अगर आप किसी से उमीद करोगे कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, मुझे जीवन में वो लक्ष मिल जाए मुझे जो मैं चाहता हूँ वो मिल जाए तो आप से बड़ा सबसे बड़ा मुर्ख कोई नहीं है इस दुनिया में उमीद भगवान से कृष्ण तो ये भी कहते है कि तु कर्म करते जा उमीद मत कर कर्म जितना करता रहे का न उतना ही ज्यादा तुमको फल मिलता रहे लेकिन आज के टाइम में लोग क्या करते हैं सोटकट अपनाते हैं जाना ऐसे हैं और ऐसे डाइरेक्ट जाना चाहते हैं बहुत जल्दी सपलता प्राप्तर करना चाहते हैं बहुत जल्दी टोप पर पहुश्चना चाहते हैं तो ऐस तो रात चमक गए इस दुन्या में, नहीं, वो भी मेहनत करते हुए, आज उस लेवल पर पहुंचे हैं, तो फिर आप बिना मेहनत के उमीद क्यों करते हो, बिना मेहनत के उमीद मत करना, अगर ये आप करते हो ना, तो आप से बड़ा मुर्ख इस दुन्या में कोई नहीं सेकंड अगर आप ने बिना सोचे समझे किसी पर बरोसा कर लिया ना तो समझ लेना कि वह इंसान आपको ऐसा दगा देके जाएगा कि आप जीवन पर याद रखो गए आज कर टाइम बहुत सेलपिस हो गया है परतिस परता इतनी हो गई है कट थोट हो गई है मतलब गला काट परतिस परता हो गई है यहां तक कि आपके यार दोस्त रिष्टदार भी अगर आप आगे बढ़ते हो तो आप से जलते हैं कोई नहीं चाता है आपको सकसेज होना देखना इसलिए इस स्वार्त बरी दुन्या में अगर आप किसी पर भरोसा करो तो सो समझ करना भगवान से क्रिष्टन कहते है कि बिना सोचे समझे किसी पर भरोसा मत कर देना वरना वो इनसान आपका पतन कर देगा और वो आपको ऐ दोखा देखे जाएगा आप जिवन में कभी उठ नहीं पाऊगे इसलिए बिना सोचे समझे किसी पर भरोसा मत करना भगवान से क्रिष्टन कहते हैं कि आप ये दो बाते जरूर द्यान रखना एक तो बिना महिनत के कभी उम्मीद मत रखना और बिना सोचे समझे किसी पर परोसा मत करना और अगर ये दो बाते आपने मान लिना आप अपने कर्म करते रहना तो आपको उमिद से भी बढ़ कर मिलेगा आपको जो आपने सोचा है